नमस्कार दोस्तों। नमस्कार दोस्तों। आइरन और फॉलिक एसिड की अधिक आवश्क्ता होती है। प्रेगनंसी के दौरान अगर कोई महिला परियाप बात्रा में आइरन का सेवन नहीं करती है। तो प्रेगनंट महिलाओं में खून की कमी हो सकती है। Dexorin syrup के अंदर iron के साथ-साथ folic acid भी मौजूद होता है। Folic acid शरीर में carbohydrate को glucose में बदलने का काम करता है, जिसकी वज़ा से शरीर को energy मिलती है। Pregnant महिलाओं में बच्चे के विकास के लिए भी folic acid बहुत ही जरूरी होता है। इसके अलावा शरीर में folic acid की कमी होने पर भी शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसकरेंगे की शरीर में खून की कमी होने पर क्या-क्या लक्षन हो सकते हैं। सांस फूलना और दिल की धड़कन का तेज होना आदी लक्षन शरीर में खून की कमी होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा मिट्टी या कागस खाने की इच्छा होना आदी लक्षन भी शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। यदि कोई छोटा बच्चा ज्यादा मिट्टी खाता है, तो ये लक्षन शरीर में आईरन की कमी होने पर भी हो सकते हैं। शुरुआत में ज्यादातर व्यक्तियों में खून की कमी होने पर कोई लक्षन नहीं होते हैं। लेकिन जब शरीर में एनीमिया की गंभीरता बढ़ती जाती हैं। वैसे वैसे एनीमिया के लक्षन भी बढ़ते जाते हैं। इसलिए शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए और शरीर में कमजोरी को दूर करने के लिए डॉक्टर डेक्सोरिन्स सिरप को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में डेक्सोरिन्स सिरप की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में डेक्सोरिन्स सिरप की वज़ा से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। कब्स होना या दस्त्त होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में डेक्सोरेंज सिरप की वज़़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना बधजमी या सीने में जलन होना और पेट में दर्ध हो सकता है आम तोर पर ये side effects अस्थाई होते हैं और जैसे- जैसे आपका शरीर डेक्सोरेंज सिरप के साथ तालमेल बनाता है वैसे वैसे ये साइड इफेक्ट्स भी कम हो जाते हैं यदि इन में से कोई भी साइड इफेक्ट्स लगातार बना रहता है या ज्यादा होता है तो आपको तुरंथ ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए डेक्सोरेंज सिरप की वज़ा से तट्टी का रंग ब्लैक हो सकता है डेक्सोरेंज सिरप की वज़ा से तट्टी का रंग ब्लैक होना कोई नुकसान दायक नहीं होता है डेक्सोरेंज सिरप को पीते समय यदि डेक्सोरेंज सिरप दातों पर लगती है तो इसकी वज़ा से दातों पर काले रंग के धब्बे हो सकते हैं. इसलिए दातों को काले रंग के धब्बों से बचाने के लिए Dexorin syrup को जूस या पानी में मिला कर पीना चाहिए. और इसके अलावा आप Dexorin syrup को straw यानी जूस पिने वाले पतले पाइप की मदद से भी Dexorin syrup को पी सकते हैं. ताकि Dexorin syrup की वज़ा से दातों के रंग को प्रभावित होने से बचाया जा सके. अब हम डिसकस करेंगे की Dexorin syrup को कैसे लेना recommended होता है. Dexorin syrup को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. Dexorin syrup को लेने के बाद कम से कम 20 मिनिट तक आपको लेटना या सोना नहीं चाहिए. आम तौर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर 15 मिलिलिटर Dexorin syrup को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं. ज्यादातर प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर Dexorin syrup को प्रेगननसी के पहले 12 सप्ता यानि प्रेगननसी के पहले 3 महिने पुरे होने के बाद ही Dexorin syrup को शुरू करने की सला देते हैं. क्योंकि प्रेगनन्सी के पहले तीन महिने के अंदर प्रेगनन्ट महिलाओं को उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना या मुंग का स्वाद खराब होना आधी समस्याएं अधिक होती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर प्रेगनेंसी का चौथा महिना शुरू होने के बाद ही डेक्सोरेंस सिरप को शुरू करने की सलाह देते हैं। लेकिन यदि किसी प्रेगनेंट महिला को एनीमिया की गंभीरता ज्यादा है, तो डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को प्रेगनेंसी की शुरुआत से भी डेक्सोरेंट सिरप को लेने की सला दे सकते हैं. वैसे ज्यादातर प्रेगनेंट महिलाओं को डॉक्टर सिरप की बजाए टैबलेट देना प्रिफर करते हैं डेक्सोरेंज सिरप की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको डेक्सोरेंज सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की डेक्सोरेंज सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए डॉक्टर डेक्सोरेंज सिरप के साथ विटामिन सी की सिरप या विटामिन सी से भरपूर खादय पदार्थों जैसे टमाटर, आवला, संतरा, स्ट्रोबेरी, अंगूर, अमरूद और कीवी आधी को खाने की सला दे सकता है क्योंकि विटामिन सी शरीर में आईरन के अवशोशन को बढ़ावा देता है, जिसकी वजह से डेक्सोरेंज सिरप की प्रभावशीलता बढ़ जाती है आईरन के साथ चाए, कॉफी, साबुत अनाज, अंडे और दूद या दूद से बने खादय पदार्थों को खाने से बचना चाहिए क्योंकि इनकी वजह से शरीर में आईरन का अवशोशन कम हो सकता है शरीर में एनीमिया की जाच कराए बिना डेक्सोरेंज सिरप को ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए क्योंकि शरीर में एनीमिया होने के अन्यकारण भी हो सकते हैं जैसे शरीर में विटामिन B12 की कमी होना, हीमोलिटिक एनीमिया होना, अप्लास्टिक एनीमिया होना और साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया होना, अगर आपके शरीर में खून की कमी किसी अन्यकारण की वजह से है और आप शरीर में खून की कमी को पूरा करने के लिए जोज लिवर, हार्ट, ब्रेन और शरीर के अन्य ओगन्स को नुकसान पहुचा सकती है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक देक्सोरिन सिरॉब को नहीं लेना चाहिए। देक्सोरिन सिरॉब के साथ पेट में गैस वए अइसिडिटी कम करने वाली एंटासिट दवायान, कैल्शियम सप्लीमेंट, या साइड इफेक्स होने का भी जोखिम अधिक हो सकता है अगर आप इन में से कोई भी दवा लेते हैं, तो आपको dexorin syrup और इन दवाओं में कम से कम दो से लेकर तीन घंटे का gap रखना चाहिए. अगर आप अपने शरीर में खून की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको आवला, जामुन, अनार, चुकंदर, सेब, पालक, सूखी किश्मिश, अमरूद, केला, बादाम, काजू, अखरोट, तिल, गुड़ और मूंगफली आध का सेवन परियाप्त मात्रा में करना चाहिए, क्योंकि इन में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, और इनका नियमित रूप से सेवन शरीर में खून की कमी को दूर करता है, और शरीर में खून की कमी होने से बचाव करता है, वीडियो को देखने के लिए आपका धन